हेलो गाईज आज हम सीखेंगे write the numeral for the following numeral का मतलब क्या होता है जैसे की लिखा है यहाँ 17 s e v e n t e e n 17 तो इसको हम क्याच करें यह हम नंबर में ऐसे लिखतेंगे इसको कहते हैं numeral for the following आपको आई हो आपको यह first का आपको समझा गया होगा अब हम और भी question solve करते हैं चले तो हम सबसे पहला करेंगे 18 e i g h t e n 18 मैं पहले आपको मैं पहले question लिख देती हूँ फिर आपको answer last में समझा दोंगे answer इसके क्या होंगे या आपको ने आपको यह ने तो आपको यह उसное अनदे 400 80 EIG यह एच्छ है थोड़ी गलती से हाटी हो गया तो यहाँ एच्छ है EIG हन्या गलती से आखनक यहच्छ है कि ब्सक्राइश में आखनक मंठीप सेट आखनक जागे। दोस्तों ये 9 है थोड़ा गलती से यहां smallest हो गये था smallest small n तो ये n-i-n-e ठेक है 9 900 4000 नहीं, 4000 नहीं 900 40 44 फिर्ष 72 72 82 82 82 79 79 79 9000 1000 1000 T-H-O-U-S-N-D 1000 And last, last time, matlab ki last question 4000 4000 4000 2000 फिर, तो यहां 18 18 18 2000 2000 आप हमें से याद रखियें कि 2000 सबसे पहले 2 फिर 3-0 3-0 फिर 484 न? 400 484 64 यह फिर 489 944 944 944 944 944 788 944 944 944 944 अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को दबाने तो कभे मन भूलेगा और अपने फ्रेंड्स और पैरेंट्स के साथ शेयर करें और आए हो आपको ये वीडियो पसंद भी आया होगा और आपको ये वीडियो के क्वेश्चिन और आंसर समझ भी आया होगे नुमरेल का मतलब आपको समझ में आया होगा थाइंक यू